आप लोग इन्हें तो जानते ही होंगे, और वो कहते हैं ना कि दुनिया को हंसाने वाला कब खामोश हो जाए ये कह पाना बड़ा मुश्किल है। और आपको मालूम होगा कि राजी, raju srivastav जो एक कॉमेडियन है और सभी को हंसाने का काम करते हैं, उन्हें आप देखिए पिछले दिनों दिल का दौरा पड़ा और आप सोचिए कि ज़िंदगी से ये जंग एक तरह से लड़ रहे हैं। तो ऊपर वाले से आप लोग भी दुआ करिए कि ये स्वस्थ हो जाएं और जल्दी हम लोगों के बीच फिर से आएं और फिर से अपना हंसाने का काम जारी रखें। तो इनके बारे में एक सामान्य जानकारी हम लोग ज़रूर बात करेंगे, इनके बारे में जानेंगे। कुछ पिक्चर्स और हैं आपके सामने और आप लोग इन्हें जानते होंगे, बाखूबी इनका नाम भी सुना होगा आप लोगों ने। देखिए इनका परिवार है। अगर हम लोग raju srivastav की बात करें, इनका पूरा नाम क्या है? सत्य प्रकाश श्रीवास्तव। लेकिन आप लोग इनका उपनाम जरूर याद रखते हैं, raju srivastav. और इन्हें आप लोग गजोधर के नाम से जानते हैं, गजोधर भैया, राजू भैया के नाम से भी आप लोग जानते हैं। और इनके व्यवसाय की बात करें तो हास्य कलाकार हैं, एक एक्टर हैं। और इनका जन्म 25 दिसंबर 1963 में कानपुर, उत्तर प्रदेश में हुआ था। और कानपुर की जब हम लोग बात करते हैं, उत्तर प्रदेश की बात करते हैं, तो काफ़ी महत्वपूर्ण राज्य है। लखनऊ उसकी राजधानी है। आप देखेंगे यहाँ विधानसभा में 403 सीटें देखने को मिलेंगी, विधान परिषद में 100 सीटें हैं, राज्यसभा में 31 सीटें हैं, लोकसभा में आपकी 80 सीटें हैं। और इसकी अंतर्राष्ट्रीय सीमा देखिए नेपाल से लगती है। राज्यों में बिहार हो गया, झारखंड हो गया, छत्तीसगढ़ हो गया, मध्य प्रदेश हो गया, राजस्थान हो गया, हरियाणा से हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड और केंद्र शासित प्रदेश नई दिल्ली। अगर आप लोग प्रधानमंत्रियों की सूची उठा के देखेंगे ना तो अधिकतर प्रधानमंत्री आपके उत्तर प्रदेश से ही निकले हुए हैं, तो इसलिए राजनीति की दृष्टि से काफ़ी महत्वपूर्ण है। अगर हम लोग raju srivastav के पिता की बात करें तो रमेश चंद्र श्रीवास्तव और इनकी माता का नाम सरस्वती श्रीवास्तव, इनके भाई का नाम दीपू श्रीवास्तव और पत्नी का नाम शिखा श्रीवास्तव। इनका एक बेटा भी है आयुष्मान श्रीवास्तव और बेटी का नाम है अंतरा श्रीवास्तव। और अगर हम लोग टीवी, टीवी के करियर की बात करें raju srivastav के, तो raju srivastav comedy की दुनिया में एक जाना माना चेहरा है। उन्होंने भारतीय स्टेज शो के साथ साथ विदेशों में भी प्रदर्शन किया है।
और कुछ साल पहले हम सीडी और कैसेट के बहुत शौकीन थे। उस सनक के लिए उन्होंने ऑडियो, कैसेट और सीडी की एक श्रृंखला भी शुरू की थी। उनकी शुरुआती लोकप्रियता उनके लुक्स के लिए थी और जिसे अमिताभ बच्चन की शुरुआती चेहरा माना जाता था। और शुरुआत में उन्होंने बॉलीवुड फिल्मों में छोटे-छोटे रोल करके भी तरक्की की थी। और आप देखिए मिमिक्री कर लेते हैं, कई लोगों की आवाज़ भी निकाल लेते हैं। राजश्री प्रोडक्शन भी मैंने प्यार किया नाम की फिल्म में राजू का एक छोटा सा किरदार था। उन्हें बाजीगर, बॉम्बे से गोवा जैसी प्रसिद्ध फिल्मों में भी छोटी-छोटी भूमिकाएं मिली। स्टैंड अप कॉमेडी में भी उन, उनकी entry talent show the great Indian laughter challenge में भी आप लोगों ने उन्हें देखा होगा। उन्होंने इसे सेकंड रनर, रनर अप के रूप में पूरा किया था। उन्होंने फिर से the great Indian laughter challenge championship में भाग लिया और उन्होंने जीत हासिल की थी। और द किंग ऑफ कॉमेडी का खिताब भी अपने नाम किया था। raju srivastav ने आप देखेंगे बिग बॉस बिग ब्रदर में भी हिस्सा लिया। उन्होंने अपनी पत्नी के साथ नच बलिए सीजन सिक्स में भी भाग लिया था। और राजू ने अन्य टीवी शो में भी भाग लिया। दो महीने से अधिक समय तक घर में रहने के बाद उन्होंने चार दिसंबर 2009 को वोट दिया था उसमें। बाद में आप देखेंगे उन्होंने कॉमेडी शो कॉमेडी का महामुकाबला में भाग लिया। 2013 में राजू ने अपनी पत्नी के साथ नच बलिए इसमें भी भाग लिया था। और आप देखेंगे जो नाइट्स विद कपिल शर्मा का शो रहता है ना, उसमें भी आप लोगों ने इन्हें देखा होगा। वह मजाक मजाक में और और द इंडियन मजाक लीग नामक शो में भी ये दिखाई दिए। यह एक स्टैंड अप कॉमेडी शो था जो लाइव ओके पर प्रसारित होता था। और लोकप्रिय क्रिकेटर भजन सिंह और शोएब अख्तर शो के जज हुआ करते थे। तो इसमें भी आप लोग raju srivastava को कुछ मूवियों में भी इन्होंने एक्टिंग की है, जैसे तेजाब 1988 में आई थी, उन्नीस सौ तिरानवे में बाजीगर, सन 2001 में आमदनी अठन्नी खर्चा रुपया, 2002 में आप देखेंगे बाह तेरा क्या कहना, 2003 में मैं प्रेम की दीवानी, 2007 में बिग ब्रदर, 2007 में आप देखेंगे फिर हेरा फेरी में, 2007 में बॉम्बे टू गोवा, 2010 में भावनाओं को समझो। इन सभी मूवियों में भी इन्होंने काम किया। राजनीति में अभी आप देखिए इन्होंने हाथ आजमाया। और raju srivastav के अगर राजनीतिक करियर को देखें तो कानपुर में raju srivastav को लोकसभा चुनाव के लिए 2014 में समाजवादी पार्टी द्वारा एक राजनीतिक के रूप में मैदान में उतारा गया था। और ये 2014 वही साल था जब आप देखिए प्रधानमंत्री मोदी की एक तरह से लहर चल रही थी और उनके नाम पर वोट पड़ रहे थे। लेकिन आप देखेंगे 11 मार्च 2014 को यह उन्होंने यह दावा करते हुए अपना टिकट वापस कर दिया था कि उन्हें पार्टी की स्थानीय इकाइयों से उचित समर्थन नहीं मिल रहा है। और इसके बाद आप देखेंगे 19 मार्च 2014 को भारतीय जनता पार्टी में शामिल हो गए थे और प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने उन्हें स्वच्छ भारत अभियान के हिस्से, एक हिस्से के रूप में नामित किया था। मुझे लगता है कि वो भी राजनीतिक खिलाड़ी थे राजीव, raju srivastava, इसलिए आप देखिए वो शायद हवा भाप गए होंगे और वो उन्होंने चुनाव नहीं लड़ा, क्योंकि उस समय आप देख रहे थे कि चुनाव लड़ रहे थे जो भी बड़े-बड़े दिग्गज भी चुनाव हार जा रहे थे। तो यहाँ उन्होंने समझदारी दिखाई और तभी से वह सफाई पर फोकस कर रहे हैं। वह स्वच्छता को बढ़ावा देने के लिए विभिन्न कार्यक्रमों की व्यवस्था भी करते हैं और इसके साथ आप देखेंगे सोशल मीडिया के साथ साथ टीवी पर भी इस पर कई वीडियो बनाए हैं उन्होंने सफाई पर। और आप देखिए प्रधानमंत्री का एक काम स्वच्छ भारत दिन, समझ रहे हो, और उसमें काफ़ी सफलता मिल मिली है। देखिए इस, इस तरह के किसी पद पर रहते हैं तो विवादों का जुड़ना भी स्वाभाविक सी बात रहती है। और इनसे एक विवाद जुड़ा हुआ है, एक बार raju srivastava ने मच्छर चालीसा को बनाया था और ये काफ़ी आप लोगों ने सुना होगा, पसंद भी करते होंगे, और जिसके चलते उन्हें हिंदू कट्टरपंथियों द्वारा कड़ी आलोचनाओं का सामना करना पड़ा था, क्योंकि वह हिंदी, हिंदू देवता की गरिमा को अपमानित करते हैं, ऐसा हिंदू संगठनों के द्वारा उन पर आरोप लगाया गया था। तो ये कहानी है किसकी? raju srivastava की। और ऊपर वाले से फिर से दुआ करिए कि वो हमेशा स्वस्थ रहें और सही स्थिति में हो, ठीक है।